आज के PNL analysis के वीडियो में आपका बहुत स्वाइट करता हूं मेरे दोस्तों। आज का दिन, Friday का दिन हमारी लॉस्मेकिंग दिन रहा है हला कि रिस्क मैनेजमेंट के चलते हैं प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के लिए जो लॉस हुआ है वह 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 नॉमिनल है 10 लाग की कैपिटल के उपर only 3945 अगर आप मेरे पीनल की वीडियो को consistently analyze करो मैं आप बताना चाहता हूं with the grace of God आप सब की दुआओं की बज़ब से January से लेके अभी तक from January till date I am profitable you know that's that that's the grace of God that since January till today I am profitable with the grace of God और जो भी भी loss होता है है कि लॉसे दार पाट दोगे हमारी priority यही रहती है मेरी सोच यही रहती कि losses को minimize किया जाए losses को कम से कम रखा जाए जिससे और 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 प्रॉफिटिबिलिटी बनी रहा है चलिए आज की हेजिंग लेक था सेफ्टी लेक था प्रेटेक्शन लेक था ओरिजिनल लेक जो था देट वास 22,400 का कॉल सेल करना अब जो पुशन मैंने लीदी दैट वस बैरिश पॉशन अब चाड़े देखते हैं कि 932 को मैंने ऐसा क्या देखा जो मैंने आप जो है वो बैरिश पॉश यस्टरेड़े है इसेकिंड केंडल रेट केंडल थर्ड केंडल इडोस गांड़ दोची बडिट कुद नट क्रॉश इट तो यहां पर जाके आए थाट अपर जाके वापस रिवेर्स आने लगी अड़ तर ताम आई थाट के इस गुट ताम तो गो शॉट कल का हाई जो व था प्रिवियस डे का हाई अब जैसे यह केंडल आप देखो लॉजिकल है यह 10 30 से 10 35 वाली केंडल जैसे इस केंडल ने प्रिवियस टेडिंग डे के हाई के ऊपर क्लोस दे दिया आई बॉक्ट माई लॉस इमेडिएटली तो आट वस दो प्रोसस एड़ फॉलोड उसके ब गुड़ गें आथ देख सकते हो क्लोजिंग के तौर पे 22,466 पे क्लोज भी दिया है बट मार्केट जो है वो साइडवेज हो गया और फ्राइडे था प्रीमियम में इतनी मोमेंटम नहीं था और इन सब रीजन्स के चलते आई बॉक्ट माई लॉस ओवर देर एट 105 एन जै कैसा लगता है जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख के बताईए मिलता हो नहीं वीडियो के अंदर बहुत बहुत शक्रिया